नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि हौरन ओर टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, हौरन ओर टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और हौरन ओर टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट् मैं क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, हौरन ओर एक ब्रैंड नेम है, हौरन ओर टैबलेट के अंदर दो एंटिबायोटिक दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, हौरन ओर टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन और निडाजोल 500 mg और ओफलोकसासिन 200 mg होता है, हौर और डाइरिया होने पर यानि दस्त होने पर हौरन ओर टैबलेट का उप्योग किया जाता है, हौरन ओर टैबलेट पेट के इंफेक्शन को खत्म करके डाइरिया की समस्या को ठीक करती है, इसके अलावा फैफरों में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक् पर infection होने पर भी Dr. Horan O tablet को लेने की सला दे सकता है। जिनमें आपका Dr. Horan O tablet को लेने की सला दे सकता है। Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Horan O tablet की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Horan O tablet की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधज्मी होना, चक्कर आना, भूप कम लगना, मोह का स्वाद खराब होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, पेट में दर्ध होना, सिर्दर्ध होना और दस्थ होना आदी side effects Horan O tablet की वज़े से हो सकते हैं, अब हम discuss करेंगे की Horan O tablet को कैसे लेना recommended होता है, Horan O tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Horan O tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, Horan O tablet की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमार होता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, अब हम discuss करेंगे की Horan O tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, दाइबिटीज होने पर Horan O tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, क्योंकि Horan O tablet ब्लड शुगर के लेवल को कम कर सकती है, अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए, क्य अपने समय के लिए आपके डॉक्तर ने Horan O tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक Horan O tablet को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टिंस हो सकता है, और एंटिबायोटिक रेजिस्टिंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम न पूरा लेना चाहिए. प्रेगनेंट महिलाओं के लिए होरन और टाबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है. अभी इसके बारे में परियापट डेटा अवेलेबल नहीं है कि होरन और टाबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं. इस वीडियो को लाइक कर दीना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका हॉरन और टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.